स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने टॉपिक लेकर आए हैं अनुसंधान। अनुसंधान को इंग्लिश में कहते हैं रिसर्च। आज हम आपको समझाएंगे रिसर्च होती क्या है और इसकी विशेषताएं क्या हैं। यह टॉपिक आपका यूजीसी नेट, राजकीय डिग्री कॉलेज परीक्षा और एडिट कॉलेज की जो परीक्षा होती है, इसमें यह टॉपिक आपका पूछा जाता है कि आखिर रिसर्च है क्या और इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो शुरुआत करते हैं आपके टॉपिक की, अनुसंधान की। सबसे पहले आपको समझा देते हैं इसका एक सामान्य परिचय। मनुष्य एक जिज्ञासु प्राणी है। वह प्राचीन काल से ही नई नई खोजों में यानी कि अध्ययन करता आ रहा है। जब से पाषाण काल से लेके आधुनिक काल तक जो मनुष्य का माइंड है या विवेक है, अपने विवेक के आधार पर मनुष्य ने जितनी भी साइंटिफिक चीज़ों को खोजा है अपने ज्ञान के आधार पर, तो अनुसंधान ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके माध्यम से हम अपने ज्ञान यानी चिंतन शक्ति और अपनी तर्क शक्ति, अपने विवेक को बढ़ा सकते हैं। तो समय के अनुसार भी अनुसंधान में परिवर्तन होता रहता है। प्राचीन काल में जो अनुसंधान होता था आपका और जो वर्तमान में अनुसंधान होता है, दोनों का पैटर्न बदल चुका है। आज के व्यक्तियों की सोच और जो प्राचीन काल के व्यक्तियों की सोच में ज़मीन आसमान का अंतर है। और समय के अनुसार होना भी चाहिए, क्योंकि परिवर्तन प्रकृति का नियम है। समय के अनुसार सब चीज़ों में परिवर्तन होता रहता है, इसलिए अनुसंधान में भी समय के अनुसार परिवर्तन होगा, होता गया। ये क्यों हुआ? क्योंकि मनुष्य जो प्राचीन काल का एक आदि मानव काल का मनुष्य था, वह पत्थरी युग में था, यानी पत्थर के युग में प्रवेश किया उसने। और जैसे जैसे उसने आगे पाषाण काल न पाषाण काल में एंट्री करनी शुरू की, वैसे वैसे उसके ज्ञान का संचार, संचार होना शुरू हुआ और वैसे वैसे उसने रिसर्च करनी शुरू कर दी। तो इसी प्रकार आपकी अनुसंधान कार्य का एरिया बढ़ता चला गया। आज बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियाँ रिसर्च कार्य कराती हैं, जैसे जेएनयू है, बनारस यूनिवर्सिटी है, ये सब यूनिवर्सिटियाँ काफ़ी हैं पूरे ऑल इंडिया में, ऑल इंडिया में और वर्ल्ड में भी। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, यहाँ पर भी रिसर्च कार्य संपन्न किए जाते हैं और आपके काफ़ी रिसर्च का एरिया वर्तमान समय में बढ़ता जा रहा है। तो आपको हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं आपका अनुसंधान। अनुसंधान को इंग्लिश में रिसर्च कहते हैं। अनुसंधान शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, यानी कि अनुसंधान कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो शब्दों से। री प्लस सर्च, यानी कि री प्लस सर्च, दो शब्दों से मिलकर बना है।
इसको कहते हैं रिसर्च। जब इसको कंबाइंड रूप से पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं? रिसर्च। यानी कि इसके दो पार्ट हैं, री प्लस सर्च। रिसर्च को इंग्लिश में यानी कि रिसर्च ही कहते हैं, यानी कि इसका मतलब क्या होता है? अनुसंधान हिंदी में। री का मतलब होता है बार बार और सर्च का मतलब होता है खोजना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि रिसर्च का मतलब क्या है? बार बार खोजना। हम किसी भी चीज़ को बार बार खोजते रहते हैं। जैसे किसी एक टॉपिक पर खोज हो चुकी है तो ऐसा नहीं कि उसके बाद उसकी में खोज होनी बंद हो जाए। नई नई टेक्नोलॉजी विकसित हो गई है, जैसे जैसे समय में परिवर्तन हो रहा है तो उस क्षेत्र में नई नई टेक्नोलॉजी विकसित होती जा रही है, जिसके माध्यम से हम बार बार नई नई रिसर्च करते आ रहे हैं। इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि बार बार खोजना, यानी कि अनुसंधान का मतलब क्या होता है? बार बार खोजना। अब अनुसंधान में कौन कौन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, ये question very very most important है आपके, जो इस समय आपके सामने है कि अनुसंधान में किन शब्दावली का प्रयोग होता है। समंको, सबसे एक शब्द, पहला आपका शब्द कौन सा? समंक। इसे कहते हैं डेटा। समंक को कहते हैं डेटा, यानी कि हम क्या करते हैं अनुसंधान में? डाटा को इकट्ठा करते हैं, यानी कि इसे हम हिंदी में कहते हैं समंक। डाटा को इकट्ठा करेंगे तभी तो हमारा रिसर्च कार्य पूरा हो पाएगा। जब डाटा को इकट्ठा नहीं करेंगे तो रिसर्च कार्य हमारा संपूर्ण नहीं माना जाता है। विश्लेषण, जो हमने डाटा इकट्ठा किया है उसको हम एनालिसिस भी तो करेंगे। हम अपना एक तरीके सांख्यिकी विधियों के आधार पर भी कर सकते हैं हम, जैसे मीन, मीडियन, मोड, और इसमें काफ़ी एरिया है इसमें जिसके आधार पर इसमें रिसर्च होती है। यानी कि जो आपके समंक हैं उसको हम विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे इसको हम। तो विश्लेषण का मतलब उसमें एनालिसिस करना, यानी कि उसमें संश्लेषण करना, विश्लेषण करना, एक ही सिक्के के तो पहलू हैं आपके ये। इसके बाद है वैज्ञानिक अन्वेषण। हम एक वैज्ञानिक खोजकर्ता के रूप में इसमें रिसर्च करेंगे, यानी कि एक सामान्य मनुष्य के अंदर, जैसे सामान्य मनुष्य होता है और एक होता है एक साइंटिफिक व्यक्ति, दो प्रकार के सामाजिक व्यक्ति होते हैं, एक की सोच अलग होती है, एक होती है साइंटिफिक सोच। तो साइंटिफिक बन के हमें अनुसंधान कार्य को खोजना होता है। इसके बाद है इसमें आपका परीक्षा। परीक्षा का मतलब इंक्वायरी। हम इंक्वायरी करेंगे, हमारा कोई भी टॉपिक हो सकता है, हमें अनुसंधान के अंतर्गत इंक्वायरी करनी होती है कि इस पर कितना कितना हमें जितना से ज़्यादा से ज़्यादा डाटा मिल जाए। तो इंक्वायरी इसमें शब्द आता है आपका, इसका मतलब होता है ज्ञान इकट्ठा करना एक तरीके से। क्रमबद्ध, क्रमबद्ध का मतलब सिस्टमेटिक। ऐसा नहीं हमने कुछ भी स्टेप लगा के उसमें पूर्ति कर दी और रिसर्च हमारी कंप्लीट हो गई। हमारे, हमें जो रिसर्च करनी होती है वह सिस्टमेटिक तरीके से होने चाहिए। सिस्टमेटिक का मतलब जैसे आपका, हम एक एग्जाम्पल बता रहे हैं, ये सिस्टमेटिक है, ये पहाड़ियाँ बनी हुई है आपकी। पहले हम इस पहाड़ी पे चढ़ेंगे, फिर उसका इसके बाद नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। तो ये सिस्टमेटिक क्रमबद्ध यानी कि यही आपका अनुसंधान में इसका प्रयोग किया जाता है। तो कौन कौन शब्दावली का प्रयोग किया जाता है? समंक, विश्लेषण, वैज्ञानिक अन्वेषण, परीक्षा यानी कि इंक्वायरी और क्रमबद्ध, इन शब्दावली का प्रयोग जो है हम अनुसंधान के अंतर्गत करते हैं।
तो ये आपको क्लियर हो गया कि अनुसंधान होता क्या है, यानी कि अनुसंधान का मतलब क्या है, बार बार खोजना। इसके बाद हम आपके सामने लेकर आए हैं कुछ परिभाषाएँ अनुसंधान की मुनरो के अनुसार। मुनरो क्या कहते हैं कि अनुसंधान समस्याओं को सुलझाने की वह विधि है। अनुसंधान समस्याओं को सुलझाने की वह विधि है जिसके सुझावों की पुष्टि, जिसके सुझावों की पुष्टि तथ्यों द्वारा की जाती है, तथ्यों के माध्यम से। हमारे पास तथ्य होने बहुत ज़रूरी है। मुनरो का ऐसा मानना है कि अनुसंधान समस्याओं को सुलझाने की वह विधि है जिसके सुझावों की पुष्टि तथ्यों द्वारा की जाती है, यानी कि हमें तथ्यों को एकत्र करना होगा जिसके आधार पर हमारा अनुसंधान कार्य पूर्ण होगा। रेडमैन, रेडमैन एक शिक्षा शास्त्री, इन्होंने क्या कहा है, अनुसंधान नवीन ज्ञान। ये यूजीसी नेट और ये राजकीय डिग्री कॉलेज की जो परीक्षा है उसमें पूछा गया है ये क्वेश्चन आपका कि अनुसंधान कैसी प्रक्रिया है। अनुसंधान नवीन ज्ञान प्राप्त करने का एक सुव्यवस्थित, सुव्यवस्थित प्रयास है, यानी कि अनुसंधान नवीन ज्ञान प्राप्त करने का एक सुव्यवस्थित का मतलब होता है एक तरीके से क्रमबद्ध प्रयास है। ये परिभाषा किसकी है, रेडमैन की, और ये परिभाषा पेपर में आई हुई है कि ये परिभाषा किसने दी है, रेडमैन ने दी है। इसके बाद है इसमें विशेषताएं, इसमें अनु-, आपकी अनुसंधान की नंबर एक विशेषता है समस्या का समाधान खोजना। हम अनुसंधान में कोई भी कोई भी समस्या हो सकती है, जो भी आपका टॉपिक हो, चाहे वो हिस्ट्री का हो, ज्योग्राफी का हो, पॉलिटिकल का हो, चाहे वो आपका साइकोलॉजी का हो या केमिस्ट्री या फिजिक्स, फिजिक्स का हो, सभी में हम क्या काम करते हैं, समस्या का समाधान खोजते हैं, तभी तो हमारा रिसर्च कार्य पूर्ण हो पाएगा। नंबर दो है नवीन ज्ञान की प्राप्ति। नवीन ज्ञान की प्राप्ति का एकमात्र साधन क्या है, अनुसंधान। हमें ऐसा लगता है कि किसी टॉपिक पर रिसर्च हो चुकी है, लेकिन अगर हम उसको हम बारीकी से मुआयना करें उसका और बारीकी से अध्ययन करें तो हमें बहुत सारे स्टेप ऐसे मिलेंगे जिस पर अनुसंधान कार्य आज भी पूर्ण नहीं हो पाया है। तो इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि नवीन ज्ञान की प्राप्ति अनुसंधान के माध्यम से की जाती है। व्यवहारिक समस्या का समाधान, एक होता है ज्ञान प्राप्त करना, एक होता है व्यवहारिक ज्ञान, किताबी ज्ञान को व्यवहार से जोड़ना। जैसे मान लीजिए कोई टॉपिक है आपका कि नगर की सुव्यवस्थित प्रक्रिया, तो नगर की सुव्यवस्थित प्रक्रिया हमने खाली पढ़ ली, हमने उसको अप्लाई नहीं करा। हम अप्लाई कब करेंगे, जब हम साइंटिफिक होंगे, हम अनुसंधान कार्य करेंगे, तभी तो हमारे समय में आएगा कि व्यवहारिक समस्याओं का समाधान कर पाएंगे हम। तो एक अनुसंधान करता है क्या काम करता है, व्यवहारिक समस्याओं का समाधान खोजता है, ये इसकी विशेषता है। और इसके बाद है आपका चिंतन की आधुनिक विधि। चिंतन सभी लोग करते हैं। चिंतन तो मनुष्य प्राचीन काल से चलता आ रहा है, या एक तरीके से प्राचीन काल में भी चिंतन कर रहा था मनुष्य और आधुनिक काल में भी चिंतन कर रहा है। चिंतन के बल पे ही अनुसंधान कार्य किया जाता है। तो इसमें लिखा हुआ है कि चिंतन की आधुनिक विधि, ये यानी कि इसका मतलब यह है कि आधुनिक काल में क्या प्रोसेस चल रहा है उस पर रिसर्च करेंगे आप और उस पर आप चिंतन मनन करेंगे आप, तभी आपका अनुसंधान कार्य पूर्ण हो पाएगा। नंबर पाँच है गहन अध्ययन। गहन अध्ययन का मतलब उस टॉपिक पे आपने मान लीजिए कोई टॉपिक पढ़ा होगा, वो उस समय आपने एक लेसन पढ़ा होगा खाली, और उस लेसन को आपको अप्लाई करके अपना रिसर्च कार्य पूर्ण करना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक तरीके से इंक्वायरी करनी होगी इसके ऊपर। इसमें ये लिखा हुआ है कि गहन अध्ययन का उस टॉपिक पे ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप गहन अध्ययन करेंगे आपका रिसर्च कार्य उतना ही अच्छा माना जाएगा। इसके बाद है तार्किकता। तार्किकता हर व्यक्ति में नहीं पाई जाती है, क्योंकि तार्किक तार्किकता होनी बहुत ज़रूरी है एक अनुसंधान कार्य करने वाले व्यक्ति के लिए। तभी तो वो किसी चीज़ पर सही और गलत का डिसीजन ले पाएगा कि इसमें सही क्या है टॉपिक में और गलत क्या है, क्या कमियाँ हैं, कैसे दूर की जाएँ। तो इसमें का मतलब क्या है, तार्किकता, यानी कि तर्क वितर्क करना आना चाहिए उस व्यक्ति को, अनुसंधान कार्य करने वाले को। विवेक एवं समझ का पर्याप्त ज्ञान, या एक तरीके से विवेक एवं समझ का पर्याप्त योगदान। अगर विवेक नहीं होगा, समझ नहीं होगी, तो अनुसंधान कार्य तो वैसे ही आपका हो ही नहीं पाएगा। इसलिए हमें अपने विवेक का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना है, क्या और उसमें अच्छा हो सकता है अनुसंधान कार्य में, और हमें समझ अपनी विकसित करनी है। अगर हम समझ विकसित करेंगे तभी तो हमारा अनुसंधान कार्य पूर्ण हो पाएगा। तो ये लिखा हुआ आपका कि विवेक एवं समझ का पर्याप्त योगदान रहता है अनुसंधान कार्य में। ये इसकी नंबर सात विशेषता थी। नंबर सात, अब बल्कि नंबर आप, आपका इसमें है नंबर आठ, परिकल्पना की पुष्टि। परिकल्पना परिकल्पना का मतलब होता है एक तरीके से पूर्व चिंतन। परिकल्पना का मतलब क्या होता है, पूर्व चिंतन। इंग्लिश में कहते हैं इसको हाइपोथेसिस। हम किसी भी चीज़ से, यानी कोई चीज़ है रिसर्च करने जा रहे हैं, उससे पहले हमें पूर्व अनुमान लगाना पड़ेगा कि कैसे हो सकता है, किस प्रकार होगा, प्रोसेस क्या है उसका। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, परिकल्पना को पूर्व चिंतन कहा गया है। निष्कर्ष की प्रमाणिक पुष्टि, ये नंबर नौ विशेषता है आपकी, निष्कर्षों की प्रमाणिक पुष्टि होती है। अगर हम अनुसंधान कार्य करेंगे तो इसके माध्यम से क्या होता है, हम किसी भी निष्कर्ष की प्रमाणिक पुष्टि कर सकते हैं। लास्ट में जब हम इस स्टेप पर पहुंचेंगे तो हमें निष्कर्षों को प्रमाणिक पुष्टि करनी होगी अनुसंधान में। और नंबर दस है ईमानदारीपूर्ण प्रक्रिया। हमें जितना ईमानदारीपूर्ण प्रक्रिया करेंगे इसमें हम, हमारा अनुसंधान कार्य उतना ही अच्छा होगा। तो ये सब आपकी विशेषता थी अनुसंधान कार्य की। एक बार इसको रिवीजन कर लेते हैं। नंबर एक विशेषता, समस्या का समाधान खोजना। नंबर दो, नवीन ज्ञान की प्राप्ति, ये मोस्ट मेंट आपका।
नंबर तीन, व्यवहारिक समस्या का समाधान खोजना, चिंतन की आधुनिक विधि, ज्ञान अध्ययन, तार्किकता, विवेक एवं समझ का पर्याप्त योगदान, परिकल्पना की पुष्टि, निष्कर्षों की प्रमाणिक पुष्टि, ईमानदारीपूर्ण प्रक्रिया, ये सब क्या है आपकी अनुसंधान की विशेषताएं हैं। तो जहाँ तक हमें लगता है कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा कि ये आज आपका टॉपिक था, खाली बस इसमें आपका अनुसंधान क्या है और विशेषता क्या होती हैं। तो अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट करके बताएं, और हमारे चैनल को जो लोग नए इस चैनल को देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।